आज हमारे साथ हैं बहुत बड़े सामाजिक कारे करता जिननोंने मानेवर कासीराम साभ के साथ भी काम किया हुआ है और पूनिके अंदर वो दोनों साथ थे पूरा जीवन आपका चिंता में है आज हम उनसे जाना चाहेंगे कि भारत सौने की चडिया कब तक रहा अभी वो सौने की चडिया है या नहीं है या बन सकता है या नहीं है तो आरवेसिंग्स बताईए भारत को सुने की चडिया क्यों कहते थे और अब इस्तित्डेस उस चडिया का है जान गद है भारत को सोने की चुडिया का जो तमगा मिला था, वो बहुत पहले प्राचीन भारत की जो हमारे देश की इस्तिती थी, उसके अनुसार उसको सोने की चुडिया कहा गया था यह पीछे अगर हम जाते हैं, तो हमको सिंदुगाटी सब्विता, इसको इंडस्वेली सिविलिजेशन के नाम से जानते हैं, मौन जो दोड़ हडपा, इत्यादी जो पहले के जमाने की बात है, उसको अगर ध्यान में रखे हैं, बहुत संपन्नता थी देश में, यह देश ब पूरा बड़े प्रेम के साथ, भाईचारे के साथ मिलकर रहता था, कोई इस तरह की जो आज हमको देखने को मिल रही हैं समाज में गतिविदियां, मेरे ख्याल से इन चीजों का नामों निशान तक नहीं था, उसी समय कहानीकार भी, इत्यासकार भी बोलते हैं, कि हमारे द ब्रेद भारत, अखंड भारत, इसलिए उसको सोने के चडिया कहा जाता था, और कहा जाता है इत्यासकारों ने आज भी इसको इसी तरह पताया है, और लोग इसी की जो है चर्चा भी करते हैं, आज के उपर प्रेक्ष में अगर हम देखते हैं, तो हमारे देश के जो सत्ता सत्ताधारी वर्ग हैं, जिन में चाहे वो आज के सत्ताधारी हो या पिछले सत्तर साल के सत्ताधारी रहे हो, उन सब ने समझ समय पर अपना बखान इस देश के बारे में किया है, और हर एक अपनी अपनी बात इस बात से सुरू करता है, कि हमें गरीब हटानी है, हमें विक विकसित भारत की सिर्णी में आजाए, विकसित भारत जैसे कि अमेरिका है, चीन है, जापान है, जर्मन है, इंगलैंड है, इस तरह की सिर्णी में आजाए, तो हम विकसित भारत कहलाएंगे, अभी हमारा जो स्टेटस है, वो विकास चील भारत की सिर्णी में आता है, विकास इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि बीच में कुछ गड़बडी हुई है और वह बीच की गड़बडी मेरे ख्याल से दो-तीन हजार सालों का भरत का इतियास है जो लोग जानते हैं पढ़ते हैं समझते हैं इस बात को कहा कहा कितनी उत्थर पुधर हुई इसके बारे में इत अब सवात पैदा ये होता है कि आज इस देश में जो हमारे सत्ताधारी वर्ग हैं, जिसमें से मैं पर्टिकुलर नाम लेता हूं, जिसमें मोधी, जो हमारे देश के प्रधान मंत्री हैं, देश में करीब 4-5 साल पहले इनोने वागडोर समाली थी, और उस समाली हुई या पर विद्यमान हैं कि हम देश को सम्रद्ध साली बनाएंगे, लाखों करोड रुपया तो मेरे ख्याल से एड़टाइसमेंट में खर्च हो गया, ये एड़टाइसमेंट से सोने की चुडिया नहीं हो जाएगा, ये एड़टाइसमेंट हम दिखा दें कहीं, लिखके द पासर दिये थे वो आज जोकेतों रिपीट हो रहे हैं थोड़ा बात 19-20 कई हुआ हो तो मैं नहीं कह सकता लेकिन कुल मिलाके जैसे स्वक्ष भारत का उधान ले लिए कितना बावेला मचा था इस पॉइंट पर कितना दिखावा किया गया था जाडू ले लेके सारे के सारे नेता जो उतर गई थे मैदान में लेकिन आज गंदगी का आलम मेरे ख्याल से आप सब लोग बेख रहे हैं चाहे वो देश की रादधानी कैपिटल हो वहां भी गंदगी की इतनी इतनी धेर लगे हुए हैं कि आप इसका अंधाल नहीं लगा सकते हैं तो यह हालत तो हमारे सुक्ष भारत का है समर्द भारत का लोग बड़े-बड़े उधरत देते हैं कि सब्सक्राइब और पिछली कवर्मेंट ने कांग्रेश की गवर्मेंट ने जो भी गवर्मेंट ने कुछ काम नहीं किया अब सिर्फ हम ही काम कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है आप काम कर र मोवाइल नामने फैक्टरियां बना दी ये विकास की दौड में कुछ बहुत ही छोटी सी चीज है एक्चुली देश का विकास और देश का समर्दे साली बनाना और देश को सौने की चड़िया कहना डिपेंड करता है कि उस देश की सांसकरतिक और राजनीतिक और सामाजिक नीती और रीती क्या है लोगों की नियत में कितना फर्क पड़ा है बहुत पहले जब अच्छी नियत थी बीच में तिनी खराब क्यों हुआ उस नीती और नियत को बदलाव लाने के लिए इस देश में सबसे गरीब और एक लास्ट में जिसको बोलते हैं जिसको दो वक्त की रोटी भी मैसर नहीं है उस आदमी के लिए अगर रोटी नहीं है बच्चों को पढ़ने के लिए सिक्षा नहीं है और पड़े हुए बच्चों को उनको देने के लिए रोजगार नहीं है लोगों की सुरक्षा का कोई सवाल ही पहरा नहीं है सरे आम हाजकल क्या क्या हो रहा है देखनें को मिल रहा है और स्वास्त सुविधाओं का हलत भी कोई छपा नहीं है सारा का सारा काम इस देश में जो हुआ है वो बड़ा ही देनी इस्तिती में है साफ तोर पर मैं कहना चाहूँगा ऐसा क्यों हुआ ऐसा होने के पीछे कारण एक ही है और सिर्फ एक ही है मेरे डाये में लोग तो बहुत कारण बता सकते हैं लेकिन वो बताते रहें मुझे जो दीख रहा है वो एक ही उसका कारण नजर आ रहा है वो कारण है कि देश जब आजाद हुआ उस समय देश के करता धरताओं ने इस देश को अच्छा बनाने के लिए इस देश को विकसित भारत बनाने के लिए एक इनों को भोसना पत्र दिया था गोशना पत्रिन दा फॉर्म ओफ इंडियन कंस्टिटूशन भारतिय संविधान के रूप में वह भारतिय संविधान का प्रियेंबल जब मैं पढ़ता हूं जब लोग बताते हैं तो उसमें ही साधी की सारी चीजें वो हैं जो लोग भासन देते ठकते नहीं हैं अब भासनों को काड़यन रूप देने की बात थी देश की सत्ताधारी वर्थ देश की सरकार जो भी सत्तर साल से आज तक उनके उपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी कि जो उनको एक गोशना पत्र दिया गया था देश की आजादी के समय भारतिय संविधान के रूप में उस भारत को समाजबादी समाजबादी और सेकूलत डेमोकरटिक रिपब्लिक देश बनाना है अब अंदाज आप लगा लीजे कि समाजबादी देश बनाने के लिए गौवर्मेंट को सारी की सारी मशीनरी अपने हाथ में लगनी चाहिए और उसका प्रॉपर्ली अगर आज भी जो हमारे देश में करता धरता हैं जो सकताधारी वर्ग है कोई भी हो में किसी का नाम नहीं लुगा चूंकि प्रेजेंट में मोदी हमारा है इसलिए उनका नाम बेसकाता ही है उससे वह बच नहीं सकते हैं और नेना भी चाहिए इसमें कोई बुराई भी नह हैं तो मैं यह कहना चाहरा हूं कि इस देश में जब तक हमारे सब्विदान के हिसाब से उसकी मूल भावना के हिसाब से काम नहीं करोगे देश सोने की चड़िया नहीं बन सकता है यह जो एलपीजी लिबरलाइजेशन प्राइविटाजेशन ग्लोगलाइजेशन इसके बारे हैं जिससे के देश को इसके कपिटलिस्ट कुर्स वाप जा रहा है बड़े बड़े ना गौतम अड़ानी मुकेस अम्मानी और पता नहीं कितने कितने अब तो चोटे मोटे बहुत से प्रदा हो गए हैं तो देश की जो पूझी है 90 परसेंट देश की जो पूझी है 80 90 परसेंट वो 10 परसेंट 5 परसेंट लोगों के हाथ में पहुँच गई है जो चोटे बड़े सामने बड़े बड़े तो कम ही है 1 परसेंट ही होंगे मुश्किल से लेकिन इस देश का जो सत्यानाश किया है वो इस पॉलिसी ने जो संविदान की मूल भावना जो स्टेट की बात कही गई थी एक स्टेट सोसलिज्म की बात कही गई थी उसको नकार कर आगा नहीं बन सकता है इसलिए मेरा अग्रह सरकार के नुमाइंदों से और सभी देशवासियों से यह है कि भारत में अगर वाकई सोने की चीडिया को काईम करना है तो आप सम्विदान के हिसाब से काम करें डेमोक्राटिक रिपब्लिक का मतलब यह नहीं है कि सिर्फ खाओ पियो मौचकर और अपना आप कुछ भी बोलो इसा नहीं है भारत देश में भाईचारा मित्रता इक्वेलिटी इसको समानता बोलते हैं स्वतंतरता कहने की रहने की खाने पीने की यह सब दा फ्रिडम अफ है मेस्ड़ा घार तो मैं तो हम है करना करना ठारों से कि भारत को स्वने की चडिया बनाने की कोशिस अगर करना है विकसित भारत ह्वारत करना है तो सबकास आज सबकास विकास के नारे की जगए पर भारत के संविधान की जो अच्छी अच्छी धारणा है उन पर गौर करें तब ही हमारा देश सोने की तडिया बना रहेगा धन्यवाद